ब़र्माकरेली खाना तो हरकिसी को बहुत पसंद लेकि बाना लाग बनाने में बहुत कोकर में रह् lot बर्माकरेली उयुने कशला आश्या च मोड़ में बूढ़ के-वं WIN यू gebe भर्माकरेलीी है यूझा समयक 01 . तो चिलीस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं, इसका मसाला भी यह नहीं है कि उल्टे-पुलटे में धरदर निकल चाहेगा, तो एक पार जरूर चेक कीजीगा, और हाँ, छोटे-छोटे जो टिप्स बता हैं, उनको प्रॉपर थ्यान रखेगा, तो बिना उल्टे-पुल्टे क में फटा-फट से बनाते हैं भर्मा करेले, जो बहुत ही टेस्टी होंगे, और अच्छे भी लगेंगे, आपको अपका मसाला भी दरदर गिरने की कोई टेंशन नहीं है, तो सबसे पहले करेलों को धोकर हमने इनकी दौनों साइड जो गुंडी होती है, उसको निकाल दिया जो पाइएंगे, जिससे इस करेले में मसाला हम अच्छे से प्रॉपर ली भर पाएं, तरह से कुछ, इसी तरह से हम सभी करेलों को प्रॉपर छी लेंगे, और उनके छिलके को बिल्कुल भी नहीं पैकेंगे, और इसी तरह से इसमें कट लगा लेंगे, अब हमें चाहिए नमक, हम थोड़ा सा नमक लेंगे हाथ में, और इसके अंदर और बाहर दोनों ही साइट हमें नमक अच्छे से लगाना है, यदि हम नमक लगाने में थोड़ी कंजूसी करेंगे, तो हमारे करेलों थोड़ी से कड़वे हो सकते हैं, तो आप करेलों में नमक लगाने में बिल तो आप एक साफ पानी लीजिए और हमने जो इतना सारा नमक लगा कर रखा है इसमें उसको बिल्कुल निकाल दीजिए यदि किसी करेले में आपको पके हुए बीज दिख रहे हैं तो उनको भी फिंगर्स के हेल्प से निकाल दीजिए विकॉस भू खाने में बिल्कुल भी अच्छे लगते हैं और इनकी नमक को बिल्कुल अच्छे से साफ पानी में दो कर आप निकाल लीजिए जैसके आपको इस बीडियो में ने चला रहे हैं सीम इसी तरह से हमने जो छिलके लिये हैं याप पर उसको भी हम रणिंग वाटर में अच्छे से धो लेंगे जिसे सारा नमक इसमें से एक्स्ट्रा निकाल जाए और इसका कड़वापन भी साथ की साथ निकाल जाएगा यदि आपको डाउट है कि छिलको में थोड़ा बहुत नमक रहना जाए या फिस जादा ना हो जाए तो आप दो या तीन बार भी इसको धो सकते हैं तो यह देखिए हमारे छिलके भी रेडी हो चुके हैं और करेले भी रेडी हो चुके हैं तो अब फटा फट से इसका मसाला रेडी करते हैं मसाले के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक निकसी का जार जिसमें मैंने यह छिलको को डाला हुआ है और इसी के साथ यहाँ पर मे का खटाई का यूज भी कर सकते हैं उसके बाद हम ने डाला है यहाप पर चुटकी वर हींग थोड़ा सा जीरा थोड़ा सा धनिया पाउडर धनिया पाउडर हम यहाप पर थोड़ा जादा डालेंगे तो मैंने तीन चमच धनिया पाउडर और तीन चमच सौफ का पाउडर ड नमक बिल्कुल भी नहीं डालेंगे विकोज हमने जो करेलों में और छिलकों में नमक लगाया है वही काफी है इस सब के लिए इसमें दोने के बाद भी थोड़ा सा परसेंट रह जाएगा आदिके मैंने पीस लिया है और थोड़ा सा भी इसमें लगवक एक तेर चम्मच पान करकर मसाला फिल करिये है में इसमें तो इस तरह से सभी करेलों के पीसी और को कोकर में हम डाल रहे हैं यहाँ फार यहाँा मैं पर आपका भी थोड़ा ठंडा इंग Nagar Mig imperative आथा आहा वही का मत वह ही और को कोकर में वहाँ इसमें पार किसरकल भी मुझे दाना है चाविम कोकर तेल में इन करेलों को रख दिया है और जो एक्स्ट्रा मसाला बचा है उसको भी इन करेलों के उपर डाल दिया है अब देखे मैंने इसमें पानी भी नहीं डाला है विकॉस हमने करेले पानी से दोएते हैं तो पानी की क्वांटिटी है इसमें तेल भी थोड़ा जादा है और इसके बाद हमने मसाला भी पीशा था अब इसमें हम क्या गरें ही जैसे हमारी सीटी थोड़ी सी भढ़ जाएगी देखे इसमें CT भरने लगी है तो मैं इस कोकर को लेकर अच्छे से हिला दूँगी और अब इसमें हम एक CT आने देंगे एक और बार आप ध्यान से सुन लीजे कि जैसे ही इसमें लगवा आदी CT भर गए थी मैंने कोकर को अच्छे से हिलाया है उसके बाद इसमें मैं पूरी CT आने दूँगी CT आ गई है चलिए इस पूरी CT को हम निकाल देते हैं जैसे मैं यहाँ पर चमच की हेल्प से CT को निकाल रही हूँ इसी तरह से पूरी CT आप निकाल दीजे और खोल कर देखे दें कि कैसे है हमारे करे ले तो यह दिखे बढ़िया से गोल्डन हो चुके हैं और मसाला भी अच्छा जा हो गया है मैं आपको कैमरी को एकदम करे लिके उपर ले जाकर भी दिखाऊंगी अभी थोड़ा यहाँ लाइट का रिफ्लेक्शन आ रहा है जिसकी वेसे इसका कलर प्रॉपर नहीं दिख रहा है और मैं अब यह आपको सोड़ कर दिखा देती हूँ कि अच्छे से गले हैं या निंगले यह दिखे कितने बढ़िया तरीके से कल चुके हैं और अब मैं आपको एकदम उपर कैमरा दिखाते हूँ कि इसका कलर कितना बढ़िया गोल्डन आया अब हम क्या करेंगे बैसे तो यह भी प्रॉपर गोल्डन हो गया है पक भी गया है लेकिन अभी इसमें भुनने वाला टेस्ट नहीं आया है इसलिए हम flame को कर देंगे एकदम low फ्लेम को एकदम low कर देंगे और cooker पर हम ढगकन नहीं लगाएंगे इसी तरह से जैसर कि अभी as it is हमारे करेले हैं इनको हम 3-4 मिनट के लिए low flame पर रग देंगे और ये देखिए 3-4 मिनट के बाद ही हमारे करेले प्रॉपरली भून गए हैं आगे पीछे दौनों साइट से मैं आपको दिखा रहे हूं और इतनी बड़िया गोल्डन करेले हमारे इतनी जल्दी बिना कड़ाई में मसाला बिखरे हुए तयार हैं